Hello and welcome again हमने अपनी लाश्ट वीडियो में सैंड मेर एंगेटर में जैसी बेहर इंपॉर्टन रेक्शन की ट्रिक्स देखी ती तो इस ट्रिक्स के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम देखेंगे आज वॉट्स फिटीग एंड वॉट्स फिटीग जैसी इंपॉर्टन रेक्शन की ट्रिक्स तो जाधा टाइम ना वेश्ट करते हुए लेट्स बिगिन तो देखेंगे ट्रिक्स शुरू करने से पहले हमें यह पता होना चाहिए कि इन रेक्शन में होता क्या है तो सबसे पहले हम यहां पे कुछ बेसिक्स देख लेते हैं उसके बाद हम चलेंगे अपनी बेहद इंपॉर्टन ट्रिक पर तो देखें हमारी पहली रेक्शन है वुट्स रेक्शन वुट्स रेक्शन में बेसिकली हमारे पास दो अलकाइल हलाइड होते हैं और दो हमारे पास sodium atoms होते हैं और यह react करते हैं in the presence of dry ether basically alkyl halide में जो alkyl और halide का bond होता है वो तूट जाता है और इसमें से जो दो alkyl group निकलते हैं वो आपस में react कर लेते हैं वो दोनों एक दूसरे के लिए फरिष्टा बन जाते हैं और एक दूसरे की valency को पूरा कर देते हैं और यहाँ पर हमें मिलता है एक ऐसा hydrocarbon जिसमें alkyl halide से double carbon atoms होते हैं उसके बाद जो दो halide groups हमें मिलते हैं उनके पास कुछ करने को नहीं होता तो वो side में जाके बैठ जाते हैं फिर उनके लिए एक फरिष्टा आता है जो होता है हमारा sodium atom sodium atom दोनों halide group के साथ जाता है और उनके साथ react करके nax group बना लेता है तो basically इसमें halide group का transfer होता है वो alkyl halide से sodium के पास चला जाता है और हमारा एक ऐसा hydrocarbon बनता है जिसमें double number of carbon atom होते हैं alkyl halide से तो अब आते हैं हमारी second reaction पे that is fatigue reaction fatigue reaction basically woods reaction जैसी ही होती है बस इसमें फरक ये होता है कि यहाँ पे हम लेते हैं aryl halide तो यहाँ पे हमारे पास aryl halide के दो molecules होते हैं और दो molecules होते हैं sodium के और यह दोनों react करते हैं in the presence of dry ether aryl halide में जो phenyl और halogen का जो bond होता है वो तूट जाता है और दो phenyl group आपस में react करके di phenyl बना लेते हैं उसके बाद जो दो halogen atoms हमारे पास बचे वो side में जाके बैठ जाते हैं और उनका फरिष्टा आता है that is sodium sodium इनके साथ react करके nax बना लेता है और यह पूरी reaction होती है dry ether की presence में तो देखें वोट्स और fatigue में कुछ भी difference नहीं है सिवाए alkyl halide और aryl halide के अब आते हैं हम अपनी तीसरी reaction में that is woods fatigue reaction देखें woods fatigue जैसा कि आप देख सकते हैं combination है woods and fatigue reaction का तो इसमें दोनों के components होंगे अब दोनों reactions में difference सिरफ और सिरफ alkyl halide और aryl halide का था तो यहाँ पे होगा ये कि एक हमारे पास alkyl halide group होगा और एक हमारे पास aryl halide group होगा alkyl halide में alkyl और halogen के बीच में जो bond था वो तूटेगा and aryl halide में phenyl और halogen के बीच का bond तूटेगा और ar group जाके लग जाएगा phenyl के ऊपर तो यहाँ पे हमारा बनेगा alkyl arine उसके बाद दो halogen atom साइड में जाके बैट जाएंगे और उनका फरिस्ता आएगा sodium जो उनके साथ मिलके nax बना लेगा और यह reaction भी होती है in the presence of dry ether तो अब हम चलते हैं अपनी tricks पर तो देखिया आज की हमारी जो tricks होने वाली हैं वो काफी simple and काफी easy हैं तो हमारी पहली trick होगी what's reaction पर यहाँ पे आपको imagine कर लेना है कि आपका एक friend है naath और उसकी wife का नाम है alka तो यहाँ पे हमारी line बन जाएगी alka naath की wife तो देखिये alka से मेरा मतलब है हमारा alkyl halide and naath में n-a-r है that means naath is for sodium and wife का मतलब है हमारी what's reaction तो देखिये what's reaction के अंदर हमारा alkyl halide sodium के साथ react करेगा तो इस तरीके से हम इस reaction को याद कर सकते हैं तो कुछ इसी तरह से होगी हमारी fatigue reaction की trick अब यहाँ पे आपको imagine कर लेना है कि आपको जो friend है naath उसके father का नाम है arun तो line हो जाएगी arun naath का father arun से मेरा मतलब है हमारा aryl halide na का मतलब है sodium and father father का देखिये मतलब है fatigue reaction तो basically fatigue reaction के अंदर हमारा aryl halide sodium के साथ react करता है तो देखें ये दोनों reactions हमें बहुत इजली याद हो चुकी है बट अब आप सोचेंगे कि what fatigue reaction के लिए क्या trick होगी हम what fatigue reaction को कैसे याद आखेंगे देखेंगे what fatigue reaction में wife और father यानि woods और fatigue दोनों की एक साथ बात होगी तो जहां पर wife की बात हो रही है वहाँ पर alka की बात होगी और जहां पर father की बात हो रही है वहाँ पर हमारे arun की बात होगी that means कि woods fatigue reaction के अंदर हमारा alkyl halide और हमारा aryl halide एक साथ एक reaction के अंदर आएंगे तो इस तरह से हम ये तीनों रियक्शन बहुत इजली याद कर सकते हैं तो देखिए वुट्स फिटीग और वुट्स फिटीग तीनों रियक्शन में आपको पता है कि हेलोजन जो ग्रॉप होता है उसका ट्रांसफर होता है from the alkyl halide या aryl halide to the sodium तो यहाँ पर अगर आपको halogen exchange अपनी ट्रिक में इंग्लूड करना है तो यह ट्रिक कुछ इस तरह से modify हो जाएगी आपकी जो ट्रिक है वो बन जाएगी अलका नात की है wife यहाँ पर H.E. का मतलब है हमारा halogen exchange similarly हमारा जो फिटीग है वो modify हो जाएगा अरुन नात का है father तो इस ट्रिक के अंदर जो H.E. हो हो जाएगी halogen exchange तो देखिए इस तरह से आप यह तीनों reactions की trick याद कर सकते हैं और इस से पहले मैंने Sandmare and Getterman की trick भी डाल दी है और आने वाली videos में मैं बहुत सारी organic name reactions को cover करने वाला हूँ बहुत सारी reactions की मैं tricks देने वाला हूँ तो मैंने एक playlist बनाई है organic reactions tricks के नाम से आप description खोल लीजिए वहाँ पर आपको उसका link मिल जाएगा या फिर उपर i button पर आप click कर दीजिए वहाँ पर भी आपको playlist का link मिल जाएगा थैंक यू जाएगा